हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो असाइनमेंट आप लोग सबमिट करने वाले हो उसके फ्रंट पेज का फॉर्मेट कैसा होना चाहिए। मैं आपको फ्रंट पेज के ज़्यादा फॉर्मेट्स नहीं दिखाऊंगा, उससे कन्फ्यूज़न भी आपको हो सकती है कि सर आपने ये दिखाया है लेकिन मैंने तो कुछ और फॉर्मेट यूज़ करा है। फॉर्मेट से ज़्यादा चीज़ें, फॉर्मेट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि जो चीज़ें हैं, जो डिटेल्स इग्नू मांग रहा है वो आपके पेज में होना चाहिए, that's it. ठीक, यहाँ पे मैं वीडियो स्टार्ट करूँ लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें क्लियर कर दूँ। जो रीजनल सेंटर दिल्ली वन है या दिल्ली थ्री है, इन दोनों ने अपने अपने फ्रंट पेज निकाले हुए हैं जो बिल्कुल सेम है एग्जैक्ट, और ऊपर बस ऊपर ये दिल्ली थ्री की जगह वन वन वाले में लिखा हुआ है, बाकी पूरा इनका फॉर्मेटिंग सेम है। ठीक है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा डाउनलोड करने के लिए साइट का, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लो अगर आप वन या थ्री के स्टूडेंट हो या आप किसी और रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हो, उन्होंने भी अगर निकाला हुआ है तो आप उस फॉर्मेट को फॉलो कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अमूमन फॉर्मेट सेम ही होता है, कुछ एक दो चीज़ें ऊपर नीचे होती हैं और कुछ ज़्यादा खास डिफरेंस होता नहीं है। अब इन लोगों ने देखिए डिटेल्स क्या क्या ये लोग बता रहे हैं, बस ये डिटेल्स आपके फ्रंट पेज में होनी चाहिए अगर आप किसी दूसरे रीजनल सेंटर से भी हो तो। ठीक है, ये डिटेल्स होनी चाहिए और ऊपर इग्नू का ब्रांडिंग होना चाहिए विद लोगो, that's it. ये फॉर्मेट आपका होना चाहिए। ये लोग क्या बोल रहे हैं कि टर्म एंड एग्जामिनेशन दिसंबर और दो हज़ार चौबीस लिखते हुए आप, ठीक है, यानी कि आपके पेपर में सेशन होना चाहिए, किस सेशन का आप सबमिट कर रहे हो वो लिखा होना चाहिए दिसंबर दो हज़ार चौबीस का। ये चीज़ क्लियर हो गई। इसके बाद ऑब्वियसली नाम, इनरोलमेंट नंबर ये तो पता ही है आपको, प्रोग्राम कोड, जिस प्रोग्राम का आप असाइनमेंट बना रहे हो वो उसका प्रोग्राम क्या है, एम ए पॉल साइंस में हो आप, किस में हो, उसका कोड और नाम के साथ लिख दीजिएगा यहाँ पे। फिर कोर्स कोड, अब अलग अलग सब्जेक्ट का असाइनमेंट अलग अलग बनता है, उसका कोड भी अलग अलग होता है, तो वो कोड यहाँ पर आप लिखोगे विद नेम। और स्टडी सेंटर कोड, आपका जो भी स्टडी सेंटर है उसका कोड क्या है वो और उसका नाम लिख दोगे आप। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा मैं आपको, वहाँ जाकर देख सकते हो कि जो भी आपका स्टडी सेंटर है उसका एक्चुअल में कोड क्या है, that's it. और फिर स्टडी सेंटर का कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर आप लिख दोगे। ठीक है, ये कंप्लीट एड्रेस आप अपनी रीजनल सेंटर की वेबसाइट पर जाओगे ना, ऊपर स्टडी सेंटर का लिंक होता है, वहाँ पर भी आपको कोड और एड्रेस कंप्लीट मिल जाएगा। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, और ये फिर पूछ रहे हैं कि क्या आपने ये असाइनमेंट कहीं और सबमिट करे हैं या नहीं वो, और ऊपर की जो इन्फॉर्मेशन है वो एकदम सही है, येस पर टिक कर दो। और यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ सबमिशन लिखोगे लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में यहाँ पर सिग्नेचर अपनी कर दोगे। ये जितनी भी डिटेल्स मैंने आपको बताई हैं इनमें से ये दोनों डिटेल्स नवीं और दसवीं, इनके अलावा बाकी की डिटेल्स आपके फ्रंट पेज में होनी चाहिए, that's it. ठीक आ गई समझ में? अच्छा जी, बता दी बाकी की डिटेल्स, ये आप देख लो एक बार। और इसके अलावा अगर आप ये कमेंट करो कि सर ये जो आपने डिटेल्स बताई हैं एक से लेके आठ तक, ठीक है जी, ऊपर सेशन वगैरह का हो गया, ठीक है जी, और यहाँ पे सिग्नेचर और डेट हो गई, ये सब कुछ हमारे फ्रंट पेज में है। लेकिन इसके अलावा हमने एक्स चीज़ और ऐड कर दी, हमने वाई चीज़ और ऐड कर दी, क्या रिजेक्ट हो जाएगा? नहीं जी, रिजेक्ट नहीं होगा। इसके अलावा आपने कुछ और ऐड कर दिया तो रिजेक्ट नहीं होगा। और हाँ, मोस्ट इम्पोर्टेंटली देखिए, ये जो फ्रंट पेज है ये रीजनल सेंटर दिल्ली थ्री का है, वन का भी सेम है, तो ऊपर ब्रांडिंग पहले से हुई हुई है रीजनल सेंटर दिल्ली थ्री की, इसलिए यहाँ नीचे रीजनल सेंटर लिखा नहीं है हमने। आप लिखोगे अगर आपका रीजनल सेंटर ने कोई स्पेसिफिक फॉर्मेट नहीं बनाया हुआ तो आप रीजनल सेंटर भी लिखोगे, नाम और कोड जो भी उसका है, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने क्यों नहीं लिखा? क्योंकि ऊपर से लिखा हुआ है ये, इसलिए नहीं लिखा यहाँ पर, लेकिन आप लिखोगे, इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा आपको, ठीक है। बाकी ये सारी इन्फॉर्मेशन आएगी और मुझे नहीं लगता कि अगर ये सारी इन्फॉर्मेशन होगी आपके इसमें फ्रंट पेज में तो वो लोग रिजेक्ट करेंगे। That's it, simple C clear cut बात है। मैं यहाँ पर आपको लास्ट में एक चीज़ ये भी बताता चलूँ कि फ्रंट पेज सबसे लास्ट में बनाइएगा आप लोग, जब असाइनमेंट सबमिट करने जा रहे होगे तब बनाइएगा इसको। क्यों? उस टाइम तक गाइडलाइंस आ चुकी होंगी। अगर गाइडलाइंस में आपका रीजनल सेंटर कुछ और आनाकानी करता है कि ये कर दो वो कर दो, तो उसको ऐड कर लीजिएगा। वैसे करेगा नहीं, जितना है वो मैंने सब आपको बता दिया, बस ये मैं सजेशन आपको दे रहा हूँ, that's it. और मैं कोई आपको और फॉर्मेट्स नहीं दिखा रहा, ये कर लो वो कर लो, बहुत सारे फॉर्मेट्स हैं जो ऑनलाइन आपको ईजिली गूगल पे मिल जाएंगे, आप लिखोगे बट बना सकते हो, वो गलत नहीं है फॉर्मेट अगर आप दूसरे रीजनल सेंटर के हो, लेकिन उसमें ये सारी चीज़ें आप लोग ऐड कर लेना। कुछ चीज़ें उसमें मिसिंग होती हैं कई बार, तो बच्चा ध्यान नहीं देता, जब जमा करने जाता है तब उसको लगता है कि हाँ यार ये तो लिखना ही भूल गया, इसलिए मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई हैं। और ये नौवीं और दसवीं चीज़ ज़रूरी नहीं है हर एक फ्रंट पेज में हो, ये इसको आप अवॉइड कर सकती हो, ठीक है। बाकी सिग्नेचर वगैरह देख लेना, डेट ऑफ सबमिशन और सेशन वगैरह, और रीजनल सेंटर, स्टडी सेंटर जो भी है, name, enrolment program code, course code, study centre code, ये सब चीज़ें आपके फ्रंट पेज पे होनी चाहिए। अभी के लिए वीडियो में इतना ही, thank you.